Hello friends, नमस्ते, welcome back to Pawan Wagh Academy और मैं हूं आपका इंग्लिश दोस्त। तो चलिए आज हम क्लास 11 का चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है the call of the soil, Venkat Iyer द्वारा लिखित, उसे वो लेसन हमने पूरा देख लिया है। अभी चलते हैं हम ब्रेनस्टॉर्मिंग एक्टिविटीज की तरफ। तो चलिए ब्रेनस्टॉर्मिंग एक्टिविटीज देखते हैं। Question number A1, that is page number 31। Page number 31 पर जो एक्टिविटी चालू होती है, read the extract and state whether the following statements are true or false. Correct the false statements. Growing in abundance is more important than the quality of crop. क्या है कि किसी भी चीज की गुणवत्ता के मुकाबले उसकी जो बहुतायत है वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, ऐसा यहाँ पर कहा जाता है। तो क्वालिटी के मामले में क्वांटिटी कभी भी कम्पीट नहीं कर सकती है और इसीलिए हम कहेंगे कि growing in abundance is not as important as the quality of the crop, क्योंकि क्वालिटी, गुणवत्ता सबसे सर्वोपरि है। तो इसमें ये फॉल्स स्टेटमेंट है, इसको हमने करेक्ट किया है। The author wanted to grow the desi variety of rice, बिल्कुल सही है, it is true कि उनको एक देसी प्रजाति जो है चावल की वो ही उगानी थी या वही उन्हें बोनी थी। The author did not succeed in finding Kasbai, ये बिल्कुल फॉल्स है क्योंकि आखिर में उनको मिल ही गया जो चाहिए था। The aroma of desi rice would spread around the village, definitely इसकी जो खुशबू है, उस चावल की जो खुशबू है, जो पकाने के बाद उसकी जो खुशबू उठती थी वो पूरे गांव भर में फैल जाती थी। Newer hybrid crops have a great appetite for chemicals. Hybrid प्रजातियां जो होती है उनको केमिकल्स और रासायनिक खादों की इतनी भूख होती है कि वो कभी ही उनकी भूख नहीं मिटती है। तो ये बिल्कुल ट्रू सेंटेंस है। और आखिर में the author is an example of reverse migration. Definitely reverse migration, migration किसे कहते हैं? माइग्रेशन उसी चीज को कहते हैं जो एक दूसरे से एक जगह से पॉइंट ए से पॉइंट बी को जाता हो। अभी माइग्रेशन किस लिए होता है ये हम समझ में लेंगे कि लोग गांव से, विलेजेस से सिटीज की ओर जाते हैं। क्यों? एक अच्छी जिंदगी की तलाश में, एक अच्छे जीवन की तलाश में लोग गांव से शहरों की तरफ जाते हैं कि उन्हें कोई नौकरी मिले, उनके आमदनी में बढ़ोतरी हो और एक अच्छा जीवन वो जी सके। इसलिए लोग गांव की ओर से शहरों की तरफ चलते हैं। पर लेखक वेंकट अय्यर जो है वो शहर से गांव की तरफ मुड़े हैं और इसीलिए उसे हम रिवर्स माइग्रेशन कहते हैं। आया ध्यान में? तो ये ऑल these statements, तीसरा, चौथा और 1 2 3, चौथा, पांचवा और छठा तीनों भी ट्रू है। अभी देखिए अगला क्वेश्चन है, complete the flow chart, consider this as an example of note making. Note making का एग्जाम्पल समझकर हमको ये जो फ्लो चार्ट है वो पूरा करना है। और वो फ्लो चार्ट क्या कहता है? फ्लो चार्ट कहता है, उसमें क्या दिया है कि discovery of Kasbai rice, Kasbai rice, Kasbai चावल जो है वो लेखक को किस तरह से मिली? 1, 2, 3, 4 और 5। और ये पहला और पांचवा दोनों भी दिए गए हैं। पहले इसमें दिया गया है कि अप्रैल 2005 started his search for Kasbai और बॉट, और आखिर में उस बूढ़ी औरत से उन्होंने वो खरीद लिया। ये दो कॉलम्स हमको दिए हैं, बीच वाले तीनों भी हमें भरने हैं। तो जब उन्होंने ढूंढना शुरू किया तो सबसे पहले बबन और उसके पिताजी को पूछने के बाद उन्हें मालूम हुआ कि उस प्रजाति का नाम कसबई है और इसीलिए वो एग्रीकल्चरल ऑफिस में गए। तो वहां पर उन्हें क्या बताया गया कि वो एग्रीकल्चर ऑफिसर ने उन्हें बताया कि <coughs> ऐसे नाम की कोई भी वैरायटी यहाँ मौजूद नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, उन्हें बताया गया कि लोग उनकी टांग खींच रहे हैं या फिर उनका मजाक बना रहे हैं। और तीसरी बात उसने कही, एग्रीकल्चर ऑफिसर ने उनसे कही कि देखिए अगर आपको हाइब्रिड वैरायटी चाहिए तो मैं कोई भी वैरायटी आपको मुफ्त में दे सकता हूं। ओके, तो ये तीन बातें कही एग्रीकल्चरल ऑफिसर। उसके बाद में तीसरा पॉइंट क्या था कि वो कहते हैं उसके बाद में मैंने आदिवासी महामंडल कासा, ये कासा में जो आदिवासी महामंडल है जहां पे उनके धान का खरीद फरोख्त होता है, वहां पर मैं गया कासा में, पर वहां पर भी इस प्रजाति का कोई नामो निशान मुझे नहीं मिला। तो वो कहते हैं कि अगर वहां पे नहीं मिला इसका मतलब लोग लेंगे क्यों? अगर वो उस प्रजाति को अगर सरकार उसको खरीदेगी ही नहीं तो फिर लोग उगाएंगे क्यों? और आखिर में वो गए कहाँ? देवू हांडा के पास। ये कहाँ था? देवू हांडा। ये कौन से गांव में है? वो है धानीवाली में।
धानीवारी। ओके, सो ये देवू हांडा, ये कासा और ये एग्रीकल्चर ऑफिसर, ये तीन पड़ाव उनको पार करके जाना पड़ा और आखिर में वो गए कहां पर? वो बोरीपाड़ा में जाकर उनको वो चावल की प्रजाति मिल पाई। ध्यान में आया? ओके, तो चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर और देखते हैं इसमें हमसे क्या अपेक्षित है। तो चलिए, read the text and fill in the blanks, one is done for you. The author wanted to grow organic moong, ये एक हमको दिया है। उसके बाद Moru Dada wanted to spray dash on the moong crop. Moru Dada क्या उस पर क्या छिड़कना चाहते थे? केमिकल। केमिकल इसे हम कहेंगे। Baban's father and some elders mentioned the name of Kasbai. Kasbai या कसबाई, कुछ भी हम उसके। हाइब्रिड नीड्स मोर, हाइब्रिड प्रजाति को क्या चाहिए होता है ज्यादा तौर पर? पानी, फर्टिलाइजर मतलब खाद, वो भी रासायनिक खाद, और उसे पेस्टिसाइड्स का मतलब क्या होता है? पेस्टिसाइड्स मतलब रासायनिक दवाइयां। ये सब चीजों की उन्हें बहुत ही बहुतायत में जरूरत होती है, बहुत ज्यादा मात्रा में उनको इस चीज की जरूरत पड़ती है, तभी ही कोई भी हाइब्रिड प्रजाति अच्छी तरह से फसल दे पाती है। आखिर में the author bought, author ने कितना उनसे खरीदी किया? 10 किलो, 10 kgs, एक कटोरा भरकर, एक टोकरी भरकर उनको बताया गया है, तो 10 किलो का लगभग उन्हें चाहिए था। चलिए तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर A2 की ओर ना। अब A2 question में हमको क्या पूछा गया है, चलिए देखते हैं। List the reactions of agriculture officer to the author's inquiry about Kasbai rice seeds. One is done for you. जब वो एग्रीकल्चर ऑफिस में गए, लेखक जब एग्रीकल्चर कृषि कार्यालय में गए, तो वहां पर उस अफसर ने उनसे क्या कहा, ये चीजें हमें लिखनी है। तो पहले तो वहां पे दिया गया, हमें जो दिया गया है वो है कि he had never heard of Kasbai. उसने कभी भी उस कृषि कार्यालय में के ऑफिसर अफसर ने कभी भी कसबाई का नाम नहीं सुना था। दूसरा है, he said that the villagers were fooling him. वो बता रहा था कि ये जो गांव वाले हैं वो मिलकर इसका मजाक बना रहे हैं या फिर उसकी टांग खींच रहे हैं, ऐसा उसको बोला गया। और तीसरा है, he offered to give him some hybrid variety that too free of cost. उन्होंने लेखक को कोई हाइब्रिड की प्रजाति देने की मांग भी रखी और उन्होंने ये भी कहा कि उसको मैं तुम्हें मुफ्त में दिला सकता हूं।
Go through the text once again. A2 का दूसरा प्रश्न है, go through the text once again and note down Devu Handa's fond memories of Kasbai in your exercise book. One has been done for you. Devu Handa had fond memories of Kasbai. They are as follows. It needs, उसको किस तरह की बारिश चाहिए थी? बहुत ज्यादा बारिश की जरूरत उसको नहीं थी। It needed less water, number 1। Number 2 क्या है? वो it had an alluring aroma, उसको उसकी जो खुशबू थी वो बहुत ही अच्छी थी। और तीसरी क्या है? It was very strong variety, वो एक बहुत ही सशक्त ऐसी प्रजाति थी जो किसी भी तरह की बाढ़ का सामना कर सकती है। आया समझ में? तो चलिए A3 की ओर हम बढ़ते हैं। The writer says he grew an awful lot of moong. Explain the word awful. AWFUL। Awful का मतलब क्या होता है? एक तो बहुत गंदा ऐसा भी उसका अर्थ होता है, और कभी कभी बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा ऐसा भी उसका अर्थ होता है। तो यहां पे जो मतलब हमें लेना है वो है awful lot of moong means बहुत ज्यादा मात्रा में। Okay, exceedingly great, exceedingly great. The word scent is different from its synonyms aroma, fragrance or perfume. Explain how the word scent in subtitle scent of rice has a deeper meaning than perfume or fragrance. Pick phrases having similar meaning from the following. In the pursuit of, इसका मतलब क्या होता है? The scent of rice मतलब एक जो लेसन है उस लेसन को ही एक सबटाइटल दिया गया है the scent of rice. मतलब क्या है उसका कि वो उसके पीछे पीछे जाने लगे, उसको ढूंढ कर ही रहे। तो उसका एक तो meaning A in pursuit of भी होगा, और टू बी कीन और on the trail of C और डी। ओके, ए भी रहेगा, उसको डी भी हम कह सकते हैं। ओके, तो चलिए फिर हम चलते हैं A4 की ओर, और A4 में है types of sentences. Types of sentences कितने होते हैं? On the basis of clauses. हमको क्या देखना है? टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस देखने हैं, पर किस क्राइटेरिया पे हमको सेंटेंस को क्लासिफाई करना है? हमको उन्हें क्लासिफाई करना है on the basis of clauses used in the sentence. Types of sentences, types of sentences on the basis of clauses. Okay, sentence में जो क्लॉज आता है उसके हिसाब से हमें उसका क्लासिफिकेशन करना है। She muttered in reply and we looked at Jeevan for a quick interpretation. These are two complete sentences underlying the above sentences. एक ही वाक्य में दो अलग अलग वाक्य वहां पर जोड़ दिए गए हैं। ओके, तो कौन सा है पहला? She muttered in reply and we looked at Jeevan for a quick interpretation. Okay, तो यहां पर देखिए ये दो सेंटेंसेस हैं। अभी ये अगर अलग अलग इन दोनों सेंटेंसेस को आप देखेंगे तो ये भी सिंपल सेंटेंस है और ये भी एक सिंपल सेंटेंस है। सिंपल सेंटेंस क्या होता है कि जिसमें एक ही मेन क्लॉज होता है, एक ही सब्जेक्ट और एक ही प्रेडिकेट होता है, उसे हम सिंपल सेंटेंस कहते हैं। Okay, when a sentence has got only one main clause, that is one subject and one predicate only, that is called a simple. So she is a subject, muttered in reply is a predicate. We looked at, sorry, we subject, looked at Jeevan for a quick interpretation is a predicate. Looked at Jeevan तक भी कह सकते हैं हम, तो वो है predicate. अभी देखिए, जब ऐसे दो सेंटेंसेस को हम जोड़ते हैं या फिर सेंटेंस में अगर एक सब्जेक्ट होता है और क्लॉजेस एक मेन क्लॉज और एक सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है, तो उस सेंटेंस को कहा जाता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। और जिस सेंटेंस में दोनों भी क्लॉज मेन क्लॉज होते हैं उनको कहा जाता है कंपाउंड सेंटेंस। तो हो गए तीन टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस हो गए। सिंपल सेंटेंस, इसमें एक ही क्लॉज होता है, इसमें one subject and only one predicate. Okay, इसमें क्या होता है, एक मेन क्लॉज होता है और एक सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है, उसे कहते हैं कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। जिस सेंटेंस में दोनों भी क्लॉज ये मेन क्लॉजेस होते हैं और दोनों को जोड़ दिया जाता है उसे कहते हैं कंपाउंड सेंटेंसेस। ठीक है, समझ में आया? तो देखते हैं अभी आगे ये किस तरह से होता है।
तो ये देखिए यहाँ पे, ओके, क्विक इंटरप्रिटेशन। ओके, अभी देखिए ये भी सिंपल सेंटेंस, मैंने कहा आपसे ये भी सिंपल सेंटेंस है, ये भी सिंपल सेंटेंस है, लेकिन ये भी मेन क्लॉज है और ये भी मेन क्लॉज क्या होता है? मेन क्लॉज वो क्लॉज होता है जिसको अपना मतलब निकालने के लिए किसी पर डिपेंडेंट नहीं होना होता है, मतलब वो अपने आप में ही परिपूर्ण होता है। मेन क्लॉज वही क्लॉज होता है जो मीनिंग के लिए अपने आप में परिपूर्ण होता है। जैसे कि she muttered in reply, इसको इस सेंटेंस की हमें जरूरत है क्या? बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये अपने आप में एक कंप्लीट सेंटेंस है, उसका मीनिंग भी हमें पता चलता है। उसी तरह से अगर इसको हम ढक दें, इसको निकाल दें और we looked at Jeevan for quick interpretation, ये भी अपने आप में एक कंप्लीट सेंटेंस है। तो ये दोनों भी मेन क्लॉजेस है, पर ये दोनों मेन क्लॉजेस को किसने जोड़ रखा है? इसको जोड़ा है एंड ने, और एंड को कहते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन किसे कहते हैं? जो दो सिंपल सेंटेंसेस को जोड़कर या फिर दो joined by the sentences, these two sentences, two simple sentences or two main clauses are joined by a coordinating conjunction. और coordinating conjunctions के क्या है एग्जाम्पल्स? बट है, एंड है, ये दोनों भी कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के एग्जाम्पल्स है। ठीक है, अभी ये तो हो गया कंपाउंड सेंटेंस। अभी कंपाउंड सेंटेंस, ये कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन कब यूज होता है? जब वो कंपाउंड सेंटेंस हो। ओके, जब कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का यूज किया जाता है तो वो सेंटेंस कंपाउंड सेंटेंस होता है। ओके, इसमें हमने देख लिया। अभी चलिए देखते हैं इसको कहीं हम कोई दूसरी तरह से हम इसको लिख सकते हैं, जरूर लिख सकते हैं। तो इसको कैसे लिख सकते हैं? ये एंड हमें निकाल देना है क्योंकि उसकी जगह पर हमको अभी हमने किया है कंपाउंड सेंटेंस, अभी हमें इसको करना है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस।
Okay, अभी हमें इसे कंपाउंड सेंटेंस करना है। तो ये जो एज है, एज को हम कहेंगे को एंड को हम कहेंगे सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। क्या कहेंगे एज को? Subordinating conjunction. Subordinating conjunction कब यूज किया जाता है? जब वो सेंटेंस कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है। जहां पर भी सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन का यूज होता है वो सेंटेंस कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कहलाता है। अभी ऐसे कितने सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस हैं? बहुत सारे हैं। जैसे कि for example all WH words, when, whose, where, whom, who, है कि नहीं? उसके बाद में even if, even if, whether, etcetera etcetera, because, since, because, since, ये सभी शब्द जो है ये सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस कहे जाते हैं। और इनके द्वारा जो भी सेंटेंस जोड़ा जाता है उनको हम कहते हैं कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस। ओके, तो समझ में आ गया? तो हमें सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन की लिस्ट बनानी थी, तो यहां पर आपको दिखाई पड़ेगा when, whom, whose, where, even if, even if, because, since, whether, etcetera. इतने सारे सबऑर्डिनेट बहुत सारे हैं। ओके, तो चलते हैं फिर हम अभी लास्ट पेज पर है, 34 page number. Write a paragraph in about 120 words to be used as a counter view for the following topic. Buy a bigger cloth for your coat. Buy a bigger cloth for your coat का मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज को जब हम इस्तेमाल करते हैं तो उसका अभी क्या मतलब होता है उसका कि हमारे जो कपड़े सिलवाने, हमको कपड़े जो सिलवाने हैं उसके लिए जरूरत से थोड़ा ज्यादा ही कपड़ा हमें खरीदना पड़ेगा या फिर खरीद लेना चाहिए, ऐसा वो सेंटेंस हमें कहता है। इसका क्या मतलब होता है कि कभी भी जितना आपको चाहिए उतने पर संतुष्ट मत रहिए, थोड़ा सा ज्यादा पाने की कोशिश करिए। ये हार्डवर्क के लिए भी बहुत ही सही मायनों में फिट बैठता है। हार्डवर्क के लिए भी यही सही बैठता है कि आपको जब भी कुछ चाहिए तो थोड़ा सा ज्यादा के लिए प्रयास कीजिए, ताकि आपको जो चाहिए उतना तो मिले ही मिले, पर हो सकता है थोड़ा सा ज्यादा प्रयास करने से आपको थोड़ा ज्यादा मिल जाए। तो यही इसका मतलब है। अब इसके काउंटर व्यू क्या करने हैं, काउंटर व्यू को क्या करना है कि इसके ऑपोजिट में हमको देना है कि क्यों ज्यादा नहीं पाना चाहिए, क्यों ज्यादा नहीं, जितना चाहे उतने में है, उतने में ही हमने संतुष्ट होना चाहिए, हमें संतुष्ट होना। We should be happy with what we have and not feel greedy for more और ask for more than we have. तो इस तरीके के हम काउंटर पॉइंट्स उसके लिए लिख सकते हैं। In modern world we should be thinking big. अभी नई जो जमाना है उसमें हमने देखना चाहिए कि हम हमारा तो अकेले का पूरा विचार करते हैं, पर अभी हमारे आगे चल के हमको फैमिली के साथ साथ बाकी लोगों का भी विचार करना चाहिए, ताकि उनको भी किसी तरह से परेशानी हमारे इस स्वभाव के कारण नहीं आने। हमारे ग्रीडीनेस, हमारा our greediness should not affect other people's needs and wants, ये भी हमें देखना चाहिए। ओके, तो चलिए फिर इस तरीके से organic farming is the need of the time, write your views in favour and against the statement. Organic farming के जो व्यूज है, ऑर्गेनिक फार्मिंग इसके व्यूज क्या है और काउंटर व्यूज क्या है। ओके, तो व्यूज में देखिए क्या लिख सकते हैं, पहले व्यू में हम लिख सकते हैं कि it is quality wise it's best. गुणवत्ता के हिसाब से देखा जाए तो ये जो जैविक खेती है ये बहुत ही अच्छे गुणवत्ता भरी फसल हमको देती है। नंबर 2, उसको it requires less irrigation, cost of inputs is less. और क्या कह सकते हैं हम, they are the stronger varieties Okay, तो देखिए एक एक करके हम देखते हैं कि क्वालिटी वाइज गुणवत्ता, ये जो फसल होती है जैविक खेती की वो बहुत ही गुणवत्ता से भरपूर होती है। It requires less irrigation, मतलब उसको पानी की बहुत ही कम मात्रा में जरूरत होती है। कॉस्ट ऑफ इनपुट्स, कृषि निविष्ठा जो हमको उसमें डालनी होती है, चाहे वो रासायनिक खाद हो, चाहे वो रासायनिक औषधियां हो या फिर बीज हो, बीज भी हमको दुकानदार से खरीदने होते हैं क्योंकि वो हाइब्रिड प्रजातियां होती है। पर यहाँ पर हम जो ऑर्गेनिक फार्मिंग में, जैविक खेती में इस्तेमाल करते हैं वही हमारी पारंपरिक देसी बीजें होती है, तो हमें खर्चा नहीं करना पड़ता उसके लिए। और आखिरी में they are stronger varieties, मतलब रोग या फिर कीटक को वो बहुत ही अच्छे तरीके से उसका सामना करती है, वो उनको कीटक और रोग उनको बर्बाद नहीं कर पाते, इतने बड़े पैमाने पर उसको बर्बाद नहीं कर पाते हैं। अभी काउंटर व्यूज क्या है उसके? काउंटर व्यूज ये है कि इनकम is less, मतलब उससे कमाया जाने वाला पैसा बहुत ही कम है। आया ध्यान में? फिर दूसरी बात है कि लेस क्रॉप्स, कि जानिए समझो अगर आप हाइब्रिड खेती कर रहे हैं तो उसमें आप साल के 2 या 3 भी फसलें ले सकते हो, पर अगर आप देसी जैविक खेती करेंगे तो उसमें आपको एक ही फसल मिलेगी, या ज्यादा से ज्यादा अगर पानी की उपलब्धता है तो दो मिलेंगे और 3 नहीं ले सकेंगे, एक या ज्यादा से ज्यादा 2। ओके, बाद में तीसरी बात है कि इसके काउंटर व्यूज में तीसरी बात यह है कि इससे फायदा कम होगा, नो लेस प्रॉफिट, इससे प्रॉफिट बहुत कम होता है, प्रॉफिट लेस होता है। ओके, सो इस तरीके के पॉइंट्स हम लिख सकते हैं। तो आपको भी अगर कभी लिखना है तो इसी तरीके से हम उसको व्यूज एंड काउंटर व्यूज लिख सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको ये जो ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन है वो समझ में आया होगा। अगर आपको कुछ चीजें नहीं समझी है या फिर आप चाहते हो कि कोई विशेष ऐसा कोई ग्रामर का पार्ट आपको अलग से उसके लिए मुझे क्लास लेनी चाहिए, तो कमेंट बॉक्स में जरूर उसमें आप लिखकर भेज सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और सिर्फ इंग्लिश ही नहीं तो और कई सारे विषयों के इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए Pawan Wagh Academy को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके, तो let us stop here. Thank you very much.